असलाम वालेकुम आप देखरें अलीनास कुकिंग यूटूब चाइनल और आज हम बनाएंगे बकरा इद स्पेशल भूना कलेजी फिफसा यहां मैंने लिया है कलेजी और फिफसे को अच्छी तरह से धो कर देखिए और इसको स्टेनर में डाल दिया है ताकि इसका पूरा पानी निकल जाए प्याज लिये चौप कीवी अद्रक लिया है लसन लिया है कुटाव धनिया और लाल मिर्च मतन मसाला होम मेट काली मेरी पाउडर और हल्दी हम कडाई में सबसे पहले ओईल डाल देंगे ओईल गरम हो जाए तो इसमें हम फिफसा और कलेजी डाल देंगे नमक डालेंगे और इसको पकने के लिए ढख कर हम 10 मिनिट के लिए स्लो फ्लेम पे रख देंगे 10 मिनिट बाद ये देखिए इस तरह से हो गई है ये अभी इसको हम और 5 मिनिट के लिए ढख कर पका लेंगे यह देखियिए यह अच्छी तरह से 15 मिनिट में अच्छी तरह से माशालला यह देखिये पक चुकी है अभी जितना भी इसके अंदर पानी है वह हमको उसका सुखा लेना है पानी सूक चुका रहे, अभी इसके अंदर हम हदरक लस्सन चौप किया हुआ, प्यास दालेंगे चौप कीवी हमें हमने भूनना आए अभे, अभी ये तमाम मसाले भी हम मिला देंगे और उसको अच्छी तरह से भूनते जाएंगे अभी flame fast करके ही हमने इसको भूना है जितना हम भूनेंगे उतना ही अच्छा बनेगा खाने में बहुत ज़दा टेस्टी लगता है इसका भूनने का काम ही main है भूना, खलेजी पेपसा याने उसको भूनना है अच्छी तरह से अभी इसमें हम नमक मिला देंगे हमने पहले स्टार्डिंग में भी नमक दालेते इसलिए बाद में नमक हम इसके हिसाब से मिला देंगे और लिम्बू का रस भी हम मिला देंगे इसके यह देखिए माशाल्ला भुना कलेजी फिफसा बनके तयार चुका है इस पर थोड़ा हरा धनिया भी डालेंगे